राधे राधे दोस्तों, pushpa kaushik bhajan and vlogs में आप सभी का स्वागत है। आपको तुलसी जी की कथा सुना रही हूँ। जय तुलसी मैया, जय हो श्री कृष्णा। हमारे धर्म ग्रंथों में कार्तिक महीने का बहुत ही बड़ा महत्व बताया गया है। विष्णु भगवान कहते हैं कि मुझे महीनों में कार्तिक माह और वृक्षों में तुलसी जी सबसे अधिक प्रिय हैं। कार्तिक के महीने में स्नान, दान, पुण्य आदि के करने का करोड़ों गुना फल मिलता है। कार्तिक मास में तुलसी जी की पूजा करने का विशेष महत्व है। जो लोग कार्तिक मास में माता तुलसी की पूजा करते हैं, उनके सामने घी का दीपक जलाते हैं, उनके घर में धन धान्य और सौभाग्य की वृद्धि होती है, क्योंकि तुलसी माता में स्वयं माँ लक्ष्मी का वास माना जाता है। कार्तिक महीने में सुने जाने वाली तुलसी माता की कहानी इस प्रकार है। एक गांव में कुछ औरतें आपस में मिलकर कार्तिक मास में तुलसी जी की पूजा किया करती थी और तुलसी जी को सींचा करती थी। उनमें एक बुढ़िया ऐसी भी थी जो तुलसी माता को सींच कर कहती थी, हे तुलसी माता, सत की दाता, मैं तेरा बेटला सींचती हूँ, मुझे बहू दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा घास दे, बैकुंठ में वास दे, चटक की चाल दे, पटक की मौत दे, चंदन का काठ दे, रानी सा राज दे, दाल भात का भोजन दे, ग्यारस की मौत दे और कान्हा जी का कंधा दे। यह कहकर वह बुढ़िया अपने घर चली जाती। धीरे धीरे तुलसी जी सूखने लगी। तब विष्णु भगवान जी ने तुलसी माता से बोले कि क्या हुआ तुलसी, तुम इतना सूख क्यों रही हो? तब तुलसी जी कहती है कि एक बुढ़िया मेरे पास आती है और इस प्रकार से कहती है, मैं उसे यह सब तो दे दूंगी, परंतु कृष्ण जी का कंधा कहाँ से दूंगी। तब विष्णु भगवान कहते हैं कि तुलसी, तुम चिंता मत करो, जब बुढ़िया मरेगी तो मैं अपने आप उसे कंधा दे आऊँगा। जब कुछ वर्ष पश्चात वह बुढ़िया मर गई तो सब उसे उठाने लगे, लेकिन वह बुढ़िया इतनी भारी हो गई कि किसी से न उठी। तब सब कहने लगे कि यह तो इतना दान और पुण्य करती थी, लेकिन तब भी यह कितनी भारी हो गई है कि किसी से उठ नहीं रही है। तब भगवान जी एक आदमी का रूप धारण करके आए और कहने लगे कि क्या हुआ। तब सब लोगों ने बताया कि बुढ़िया माई बहुत भारी हो रही है और किसी से उठ नहीं रही है। तब कान्हा जी ने बुढ़िया माई के कान में जाकर कहा कि बुढ़िया माई, मन की निकाल ले, पीताम्बर की धोती, मीठा मीठा घास ले, बैकुंठा में वास ले, चटक की चाल ले, पटक की मौत ले, ग्यारस की मौत ले और कृष्ण जी का कांधा ले। जैसे ही यह शब्द उस बुढ़िया माई के कान में गए तो बुढ़िया माई का शरीर हल्का हो गया। तब कृष्ण भगवान ने बुढ़िया को कंधा दिया और बुढ़िया माँ को मोक्ष मिल गया। हे तुलसी माता, जैसे आपने उस बुढ़िया माई को मोक्ष प्रदान किया, ऐसे ही हम सबको मोक्ष प्रदान करना। तुलसी माता की जय। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। अगर आपको मेरी कथा अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अपना फीडबैक दें। अगर चैनल में पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में लगे बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय माँ तुलसी।